Hello friends, welcome to Shashi blogs. Friends, Delhi police driver theory classes में आप लोगों का स्वागत है। फ्रेंड्स, आप लोग पूछिएगा कि ये थ्योरी क्लास क्या कहने का मीनिंग है, तो जो अपना ट्रिक है वो क्या है, T P P is equal to S, यानी कि थ्योरी, प्रैक्टिकल और practice is equal to selection. जी हाँ दोस्तों, मतलब कि थ्योरी मतलब पहले तो हम लोग क्या करेंगे, जैसे ये अपना अध्याय पाँच चल रहा है जिसमें क्या है, ड्राइविंग की मूल बातें। ओके, तो प-, पहले थ्योरी देखेंगे, उसके बाद प्रैक्टिकल देखेंगे, उसके बाद प्रैक्टिस करेंगे। ओके, तो ये तीनों चीज़ अगर कर लिए ना तो अपना सिलेक्शन है वो कन्फर्म है। ओके, तो थ्योरी में तो ये सब थ्योरी वगैरह देखेंगे, प्रैक्टिकल में ये देखेंगे कि जैसे इंजन हो गया, इंजन क्या है वो हम लोग देख लेंगे थ्योरी में, उसके बाद ये देखेंगे प्रैक्टिकल में जो कभी न भूलने योग्य होगा, तो वो क्या देखेंगे जो इंजन आ-, आखिर चलता कैसे है, वो भी वीडियो के माध्यम से देखते हैं। ओके, तो उसको हम लोग प्रैक्टिकल बोलते हैं। उसके बाद ये दोनों तो हो गया, लेकिन अब ये भी होना चाहिए ना कि अपना मतलब क्वेश्चन कैसा पूछा जाता है, तो वहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे। ओके, तो प्रैक्टिस में ये देखेंगे कि क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं Delhi Police Driver में। ओके, तो यही टी पी पी जो अपना जुगाड़ है, जो एकदम तगड़ा जुगाड़ है, क्या है, T P P is equal to S, इसी पे हम लोग चलते हैं। ओके, तो और ये कहाँ होगा, तो यही जो शशि ब्लॉग्स का जो चैनल है इसी पे होगा। तो आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम लास्ट में कभी-कभी भूल जाते हैं सब्सक्राइब करना, ए, मतलब करने कहने के लिए, लेकिन आज हम नहीं भूलेंगे, आपको सब्सक्राइब करना है ताकि जो भी नोटिफिकेशन हो, और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि जो भी नोटिफिकेशन हो जो वो आप तक पहुंचे और उसका आप लोग फायदा उठाए। चलिए, तो ये जो अध्याय पाँच है, अध्याय पाँच में ड्राइविंग की मूल बातें, जिसमें हम लोग चार वीडियो प-, चार क्लासेस पहले ही इस पे हो चुका है, जिसमें फर्स्ट वीडियो में हम लोगों ने देखा था, क्या देखा था, तो 5.1 एक अच्छे चालक के गुण, और दू-, दूसरा क्या देखा था, ट्रा-, ड्राइविंग चेकलिस्ट। ये, ए, चेकलिस्ट यानी कि ड्राइविंग करने से पहले क्या-क्या चेक करना चाहिए, तो ये फर्स्ट वीडियो में था। सेकेंड वीडियो में सुरक्षित ड्राइविंग के नियम, जिसमें हम लोगों ने फर्स्ट नियम देखे थे, दो सेकेंड का नियम क्या है, उसके बाद क्या था, ए, टा-, टायर एवं टारमैक नियम क्या है, और तीसरा था जो इम्पोर्टेंट नियम था वो क्या था, एम एस एम नियम। तो ये नियम देखे थे, और जो तीसरा वीडियो में एम एस एम नियम डिटेल में देखे थे। ओके, और जो फोर्थ वीडियो था उसमें हम लोग क्या देखे थे, तो फोर्थ वीडियो में ये देखे थे 5.4 का, जैसे ये, ए, कॉर्नर यानी कि कोना काटना, और एक क्या देखे थे, सड़क पर शिष्टाचार। ओके, आज हम लोग क्या देखेंगे, और ये भी देखे थे पिछले वीडियो में सुरक्षित ड्राइविंग के नुस्खे, इसके कुछ पार्ट्स भी रह गए थे। ओके, और आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे मुड़ने का संकेत यानी कि 5.7 और एक क्या रह जाएगा 5.8 गति सीमा। उसके बाद जो अपना अध्याय है वो पांच जो अध्याय है वो समाप्त हो जाएगा। उसके बाद हम लोग सिक्स में चलेंगे सड़क को साझा करना। लेकिन अध्याय सिक्स से पहले क्या काम करना है कि हम लोग इंजन वाला जो रिमेनिंग पार्ट्स बचा है वो पूरा खत्म कर दे कर देंगे। ओके, तो उस पर वीडियो आएगा, उसके बाद अध्याय सिक्स पे चलेंगे। पहले आप लोगों को एक हम आवश्यक सूचना दे देना चाहते हैं कि देखिए मार्ग का अधिकार पे एक स्पेशल वीडियो हम बोले थे लाएंगे, लेकिन हम इस पे वीडियो नहीं लाएंगे। क्यों? क्योंकि ये सब लोग जानते हैं, नर्सरी और स्टैंडर्ड फाइव और स्टैंडर्ड सिक्स का स्टूडेंट नहीं ना है आप आप लोग मतलब आप तो ग्रेजुएशन में होंगे, ट्वेल्थ पास करके ग्रेजुएशन में, या कोई कोई ऐसे आदमी है जो ग्रेजुएशन पास भी कर लिए होंगे। तो ये सब जो हिंदी में लिखा हुआ है ये सब जानते हैं, केवल इसको एक बार आपको रिवीजन कर लेना है। यानी कि इसको हम अपना टेलीग्राम ग्रुप है उसमें सेंड कर देंगे ये, और ये मार्ग मार्ग का अधिकार वाला सेंड कर देंगे, और आप लोग एक बार केवल रीड कर लीजिएगा यानी पढ़ लीजिएगा, और जो भी दिक्कत आएगा वो हमें मैसेज कीजिएगा, मैं बता दूंगा। और अगर वीडियो का ज़रूरत होगा तो आप लोग बोलिएगा तो वीडियो भी ले आएंगे। ओके, और उसके बाद एक ये भी भेज देंगे सुरक्षित ड्राइविंग के जो नुस्खे है, इसमें भी जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट पॉइंट है इसका भी भेज देंगे। एकदम ये सब आप लोगों के मतलब माइंड में है, लेकिन कैसे क्वेश्चन मतलब थ्योरी है वो आप लोगों को पढ़ना है, और क्वेश्चन लगाएंगे तो क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। ओके, तो ये आप लोगों को हम टेलीग्राम जो ग्रुप है और व्हाट्सएप का उसमें आप लोगों को सेंड कर देंगे। तो आज हम लोग क्या देखेंगे, मुड़ने का संकेत, यानी कि 5.7 यूनिट 5 का जो 5.7 है जिसमें मुड़ने का संकेत कैसे मुड़ा जाए वो है। ओके, तो ये देखते हैं। यदि आप गति धीमी करना चाहते हैं अथवा रुकना या मुड़ना चाहते हैं तो उचित संकेत दीजिए ताकि सड़क के अन्य उपयोगकर्ताओं के प्रतिक्रिया करने का पर्याप्त समय हो। मतलब ये नहीं ना सड़क पे आप अकेले चल रहे हैं, बहुत सारे वाहन जो आपके साथ चल रहा है, तो इतना समय उसको दीजिए, यानी आपको मुड़ना है या टर्न लेना है या रुकना है तो आपको उसको एक निश्चित समय, ये नहीं जो समय से पहले भी नहीं देना, एक निश्चित समय में आप दे दीजिए ताकि वो आपका प्रतिक्रिया समझ सके और वो वो अपने वाहन को कंट्रोल में ले आए, या अगला आदमी मुड़ना चाह रहा है या रुकना चाह रहा है, कोई एक्सीडेंट ना हो। ओके, तो ये बोल रहा है, तो देखते हैं फिर क्या है।
निम्नलिखित परिस्थिति में संकेत दिया जाना चाहिए। और किन किन परिस्थिति में संकेत दिया जाना चाहिए तो देखते हैं। लेन बदलने से पूर्व संकेत देना अनिवार्य है। उसके बाद धीमे होने या रुकने से पूर्व संकेत देना अनिवार्य है। उसके बाद चौराहे पर मुड़ने से पूर्व, उसके बाद क्या है, राज राजमार्ग व राजमार्ग पर प्रवेश करने या बाहर निकलने से पूर्व, यानी कि राजमार्ग पर अगर मेन जो रोड रहता है उस पर आपको प्रवेश करने या बाहर निकलने से पूर्व आपको संकेत देना अनिवार्य है। ओके, ये सब याद रख लीजिएगा और कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो हम बताएंगे प्रैक्टिस सेट में। ओके, यहाँ टाइम ज़्यादा बर्बाद नहीं, लेकिन ये सब एक बार देख लीजिएगा सही से, एकदम स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके, देखिए, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। जो अपना नेक्स्ट है, देखिए, सड़क के किनारे से वाहन स्टार्ट करते ए, करके यातायात में विलय करने के लिए चलना शुरुआत करने से पर, यानी कि सड़क के किनारे आप रुके हैं और वहां पे आप अगर स्टार्ट करके और चलना चाहते हैं तो उससे भी पूर्व आपको संकेत दे देना है कि जब ये वाहन चलने वाली है। ओके, उसके बाद देखिए, सड़क के छोर पर जाने या सड़क के किनारे रुकने से पूर्व, इसमें भी आपको संकेत देना है। ओके, उसके बाद देखते हैं क्या है। और अपनी दिशा बदलने से पूर्व संकेत देना अच्छी आदत है, बिल्कुल अच्छी आदत है। चाहे आपके आसपास कोई भी वाहन न हो, संकेत आवश्यक दे, जरूरी है। ओके, चाहे वाहन हो या ना हो, क्या पता जो कोई वाहन स्पीड में आ रहा हो, तो इसलिए संकेत देना अति आवश्यक है। संकेत समय रहते देना चाहिए ताकि अन्य अन्य चालकों को प्रतिक्रिया के लिए पर्याप्त समय मिल सके। जो हम बताए थे कि अन्य चालक को प्रतिक्रिया के लिए पर्याप्त मतलब रुकने के लिए, ओके, उसे संभलने के लिए। लेकिन बहुत पहले से संकेत देना भी ठीक नहीं है। ये नहीं ना कि जे मुड़ना है मोड़ पे आप आधा किलोमीटर पहले से ही संकेत दे रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। एक निश्चित समय रहता है, उस समय सीमा में आप उसको संकेत दीजिए। ओके, विशेषकर मुड़ने का संकेत तभी देना चाहिए जब मोड़ के नज़दीक आ जाए। ये नहीं जब मोड़ से बहुत दूर है और आप एकदम उसको संकेत पर संकेत दे रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। बहुत पहले से संकेत ना दे। ओके, उसके बाद देखते हैं, दिन के उजाले में जब दृश्य दृश्यता समान हो तो आप मुड़ने का संकेत वाहन के बिजली संचालित सूचकों सूचकों के बजाय अपने हाथ से भी दे सकते हैं। क्यों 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 क्यों? क्योंकि देखिए, बिजली मतलब जो इंडिकेटर रहता है वो दिन में लोग उतना ठीक से गौर नहीं कर पाते हैं, लेकिन रात में गौर पाते हैं। तो रात में आप जरूर है जो इंडिकेटर यूज कीजिए, लेकिन दिन के समय बेहतर होगा जो आप अपने जो आप अपने हाथ का इस्तेमाल कीजिए। ओके, हाथ का इस्तेमाल जैसे देखिए ये कर रहा है ना चालक, तो इस तरह आपको इस्तेमाल करना है। ओके, और कैसे कर, कैसे करना है तो ये हम लोग देखते हैं, उसके बाद देखते हैं।
रात के समय ऐसी स्थिति में जब आप आ, आपके हाथ के संकेत दूसरों को न दिखे, रात में हाथ नहीं न दिखेगा लेकिन दिन में दिखेगा, तब क्या करना है, बिजली संचालित संके, संकेतों का उपयोग करें, यानी कि इंडिकेटर का उपयोग करें। ओके, नीचे दिए गए चित्रों में विभिन्न प्रकार के हाथ संकेतों को स्पष्ट किया गया है। क्या क्या है तो वो हम लोग देखते हैं। जैसे देखिए ये दाएँ मुड़ना, यानी कि देखिए द और ब वाला ट्रिक याद रखिएगा, नहीं देखे हैं तो ये आप लोग यातायात संकेत है वहां जाके आप लोग देख सकते हैं। ओके, तो द और ब यानी कि दाहिना मुड़ना है, तो ये क्या किया, केवल सिंपल ऐसे हाथ निकाल दिया, देखिए सिंपल, देखिए ऐसे हाथ निकाल दिया ना। उसके बाद देखिए फिर बाएं मुड़ना, यानी कि अब किधर जाना है, द और ब वाला, इधर ब इधर हो जाएगा, बाएं इधर हो जाएगा और दाएं इधर हो जाएगा, तो इसको कहाँ जाना है, तो बाएं मुड़ना है। तो क्या करना है, हाथ निकाल के और रोटेट कर देना है, ताकि क्या समझेगा जो पीछे से वाहन आ रहा है उसको किधर बाएं जाना है। ओके, और इंडिकेटर देखिए, इंडिकेटर भी जला दीजिएगा, ये बाएं वाला इंडिकेटर जल रहा है ना, इधर देखिए जब दाएं जाना रहता है तो दाहिना वाला इंडिकेटर जल जलता है ना, तो ऐसा इंडिकेट भी कीजिएगा और हाथ भी दे दीजिएगा तो बेहतर होगा। ओके, उसके ये सब इंटर देखिए यहाँ तो पूछा ही जाएगा एग्जाम में, रिटर्न एग्जाम में, इंटरव्यू में तो ये जो इतना फिगर दिख रहा है ना, इसमें से एक ना एक क्वेश्चन जरूर पूछे जाएंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। रुकना, यानी कि सीधा हाथ निकाल के बोलता है कि जे भाई रुकना है, रुको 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 जरा, मतलब रुकना है। ओके, उसके बाद देखिए मतलब ये ऐसे डाउन कर दिया, जो हैंड है उसको डाउन कर दिया, यानी कि धीमे होना, यानी कि ये बोला है भाई भाई रुको, धी, धीमा हो, हो रहा हूँ। ओके, उसके बाद देखिए ये क्या बोल रहा है, तो पीछे आ रही वाहन को ओवरटेक कर सकती है, यानी कि कोई कोई ऐसा चोमू ड्राइवर रहता है या कोई किसी को इमरजेंसी भी रहता है, ऐसा नहीं है कि ये सब चोमू ड्राइवर ही रहते हैं, लेकिन अधिकतर चोमू ड्राइवर भी रहते हैं और ये इमरजेंसी वाले वो क्या चाहते हैं कि इस वाहन से हम आगे जाए, तो वहाँ पे अगर मान लीजिए पीछे वाला वाहन आपको हॉर्न मार रहा है तो उसको आप ऐसे करके जो जैसे देखिए इसमें तो रोटेट कर रहे थे हाथ, जब बाएं मुड़ना रहता है तो इसमें हमें क्या करना है, ओवरटेक करना में ऐसे ऐसे करके केवल मतलब ए, हाथ दे देना है। ओके, देखिए दे रहा है ना, तो इस तरह हाथ दे देना है। पार्शियल मतलब पार्शियल देना ही नहीं, जे रोटेट करना नहीं है, जे केवल ऐसे जे चलिए चलिए जे निकल जाइए आप। ओके, तो इस तरह हो गया। उसके बाद जो अपना है वो क्या है, तो गति सीमा। क्या है, गति सीमा। ये गति सीमा क्या है, तो देखते हैं गति सीमा क्या है। मोटर वाहन दुर्घटना के पीछे गति एक प्रमुख कारक है। बिल्कुल कारक है, क्योंकि दुर्घटना होता है वो किसके कारण अधिकतर होता है, यही इसी के कारण, मतलब हाई स्पीड में गाड़ी रहता है उसके कारण अधिकतर जो एक्सीडेंट होता है यही सब के कारण होता है, मतलब गति के कारण ही। इसलिए जो पर, ए, मोटर वाहन के दुर्घटना के पीछे प्रमुख कारक कौन कौन क्या है, गति सीमा है। तो ये क्या है देखिए, इसलिए चालक को नि, निर्दिष्ट मतलब निर्दिष्ट गति सीमा पर हमेशा पालन करना चाहिए। मतलब जो गति सीमा तय किया गया है उस रोड पे, उस गति सीमा को पालन करना चाहिए। उससे ना ज़्यादा कम में चलाए गाड़ी और ना ही ज़्यादा स्पीड में चलाए। ओके, वो एवरेज में चले। उसके बाद क्या बोला, सुरक्षित गति निम्नलिखित कारकों पर निर्भर करती है। क्या क्या कारकों पर निर्भर करती है तो देखते हैं। सबसे पहले सड़क की स्थिति, मोड़, संकरे पुल, गीली या फिसलन वाली सड़कें, ढीली बजरी तथा उबड़ खाबड़ रास्ते पर गति कम कर ले। बिल्कुल सही बात है, अगर मोड़ दिखे, संकरे पुल दिखे, गीली या फिसलन भरी सड़कें देखे या ढीली बजरी या उबड़ खाबड़ रास्ते पे क्या करना है, गति कम कर लेना है। ओके, नहीं तो गाड़ी का भी नुकसान होगा और दुर्घटना होने के भी चांस ज़्यादा हो जाती है। उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट है दृश्यता। दृश्यता में क्या है, अंधेरा, बारिश, कोहरा, धूल, बर्फ, पहाड़, अन्य रुकावटें दृश्यता को कम कर देते हैं। ऐसे में गति धीमी कर ले, यानी कि जो देखने की क्षमता है उसको ये सब चीज़ कम कर देती है। अंधेरे में अंधेरा हो ज़्यादा या बारिश हो या कोहरा हो, इस समय क्या होता है, जो देखने की जो आदमी की चालक की क्षमता रहती है उसको कम कर देता है। तो इसमें भी क्या करना है, धीमी को कम, गति को धीमी कर ले। ओके, उसके बाद यातायात। भारी यातायात का अर्थ है दुर्घटना का खतरा, एतएव वाहन धीरे चलाए। यानी कि अगर मान लीजिए यातायात ज़्यादा, मतलब यातायात उसमें है, अगर कमर्शियल व्हीकल है उसमें यात्री बैठे हुए हैं तो ज़्यादा स्पीड से ना ले जाए, क्योंकि वहाँ पे तो आपका जान का जो ड्राइवर है उसके जान का तो खतरा रहेगा ही, लेकिन जो ट्रैवलिंग मतलब यात्रा यात्री है उनका भी खतरा होगा, इसलिए वहाँ पे वाहन को धीरे धीरे जो स्पीड लिमिट है वो स्पीड लिमिट के अनुसार चलाए। ओके, यातायात की गति जब आप अन्य वाहन के मध्य में हो, मध्य कहने का मतलब मान लीजिए एक गाड़ी यहाँ जा रहा है, एक गाड़ी यहाँ है, आप बीच में हैं, तो ये नहीं करना है कि आपको कभी स्लो और कभी स्पीड ज़्यादा कर लेना कर लेना है। क्या करना है, तो उनकी औसत गति आ, आपके लिए सुरक्षित गति है। यानी कि जो ऐसे ये गाड़ी चल रही है ना, तो इसी गाड़ी के औसत गति में आप चलिए, ना कि कभी स्पीड कर लीजिए और कभी एकदम धीरे कर दीजिए। वो कारण पीछे वाला जो गाड़ी है उससे भी नुकसान पहुंचेगा और आगे वाला का भी। अगर मान लीजिए आगे वाला का क्यों, क्योंकि स्पीड में ज़्यादा ले जा रहे हो, ये मान लीजिए यहाँ तीस के स्पीड लिमिट है, तीस में चल रहा है, आप एकाएक साठ कर दिया, अगर एकदम स्पीड में निकाले अनकंट्रोल हो गया तो इसे आप टक्कर मार सकते हैं, इसलिए ओके। तो क्या करना है उसके बाद देख लेते हैं क्या है।
बशर्ते यह गति सीमा के भीतर, वह जो स्पीड लिमिट है उसके भीतर रहना चाहिए। अन्य वाहनों की तुलना में तेज या धीमे चल चलने से दुर्घटना की संभावना बनी रहती है। मतलब वही हम बताए, जो अन्य वाहन चल रहा है उसके औसत में रही है। ओके, उसके बाद वाहन की स्थिति, विशेषकर टायरों या ब्रेक प्रणाली की हालत वाहन पर आपके नियंत्रण को प्रभावित कर सकती है। बिल्कुल सही है, क्योंकि टायर और ब्रेक प्रणाली है वो जो गाड़ी का इम्पोर्टेंट भाग है, क्योंकि टायर जो अपना जो धरती से कांटेक्ट किया टायर ही रहता है ना, तो टायर सही रहना चाहिए, उसमें प्रॉपर हवा रहना चाहिए और ब्रेक भी सही से रहना चाहिए। ऐसे स्पीड कर दे तो हमें रोकने की क्षमता हो, उतना स्पीड करना चाहिए। ओके, यदि आपका वाहन घिसे हुए टायर या कम का, कारगर ब्रेक प्रणाली वाला है तो धीरे चलने में ही भलाई है। बिल्कुल सही बात है, क्योंकि दुर्घटना हो सकता है अगर स्पीड में वहाँ पे चला जाए तो। देखते हैं उसके बाद क्या है। चालक की शारीरिक व मानसिक स्थिति ये भी निर्भर करता है। अगर चालक, कोई चालक है उसकी शारीरिक और मानसिक स्थिति सही नहीं है तो वो गाड़ी को धीरे धीरे ले जाए, ओवर स्पीड करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ओके, ड्राइविंग करते समय आपकी मानसिक और शारीरिक स्थिति आपकी सतर्कता को प्रभावित कर सकती है। बिल्कुल सही है, जिसके परिणाम स्वरूप वाहन पर आपका नियंत्रण कम हो सकता है। इंपॉर्टेंट है, एकदम भी भी आई है, क्योंकि शारीरिक मानसिक स्थिति सही रहता है चालक को, तभी वो गाड़ी को एक जगह से दूसरे जगह अच्छे से ले जा पाएगा, नहीं तो फिर दिक्कत हो जाएगी। इसलिए जब आप या कोई भी चालक, यदि यदि चालक शारीरिक व मानसिक स्थिति से सही नहीं है तो उसे ड्राइविंग नहीं करना चाहिए। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्या है। आपकी गति जितनी अधिक होगी आ, आपके पास प्रतिक्रिया के लिए उतना ही कम समय होगा। बिल्कुल सही बात है, जितना अधिक, मान लीजिए सौ के स्पीड में गाड़ी जा रहा है, अगर आगे कुछ आ गया तो ब्रेक मारने के लिए आपके पास उतना टाइम नहीं रहेगा। लेकिन अगर वही गाड़ी पचास साठ पचपन के बीच में है तो वहाँ पे आप लोग आसानी से सोच के और गाड़ी रोक सकते हैं। और आपकी धीमी होने पर रुकने की दूरी बढ़ जाएगी, यानी वही जो धीमी होकर रुकना की जो दूरी है, अगर स्पीड रहेगा तो उसका दूरी बढ़ जाएगी ना। तेज गति से यात्रा करने से दुर्घटना की संभावना बढ़ जाती है। बिल्कुल सही बात है। दूसरे, यदि दुर्घटना बहुत अधिक गति पर हो तो गंभीर चोट लगने के भी खतरा अधिक हो जाती है। बिल्कुल सही बात है, क्योंकि देखिए ओवर स्पीड में गाड़ी रहता है, यानी कि स्पीड लिमिट से ऊपर रहता है, तो वो अगर दुर्घटना करता है तो उसमें जो दुर्घटना में जो चोटें है वो गंभीर आ जाती है। ओके, तो ये तो सही बात है। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं गति सीमा। तो ये गति सीमा मतलब किस, ये इसमें देखेंगे जो किस धारा के और किसके अंतर्गत आता है। तो ये मोटर यान अधिनियम 1988 ये आप इस पे एक हमें एक या बात याद आ गया, इस पे एक प्लेलिस्ट बना हुआ है जिसमें जो इम्पोर्टेंट धाराएं है, जो एग्जाम Delhi Police Driver में पूछने योग्य हो, जो इंटरव्यू में और रिटन एग्जाम में भी पूछा जाएगा, वो इम्पोर्टेंट धाराएं मात्र पाँच वीडियो में हम पूरा किए हैं। तो वो आप लोग प्लेलिस्ट है नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं। ओके, तो ये ये सब बताए हैं। ओके, तो आप लोग जाके देख सकते हैं। जो गति सीमा है वो किसके उन्नीस सौ मोटर यान अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी की धारा 112 के अनुसार कोई व्यक्ति किसी सार्वजनिक स्थान पर अधिक गति सीमा से गत, अधिकतम गति सीमा से अधिक, जो स्पीड लिमिट के अधिकतम रेंज रहता है उससे न अधिक और न्यूनतम गति सीमा से धीरे, यानी कि जो न्यूनतम स्पीड रहता है उससे न धीरे वाहन चलाना है, यानी कि जो अधिकतम स्पीड रहता है उससे न अधिक और जो न्यूनतम गति सीमा रहता है उससे कम में वाहन नहीं चलाना है। ओके, उसके बाद ये किसके अंतर्गत, तो एक धारा 112 यानी सेक्शन 112 के अंतर्गत आता है। ओके, उसके बाद देखते हैं अधिकतम या न्यूनतम गति सीमा का निर्धारण राज्य सरकार द्वारा इसी प्रावधान द्वारा प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग कर किया जाता है। यानी कि जो राज्य सरकार ये बनाती है तो वो राज्य सरकार स्थिति को देख के बना, बनाती है कि जो इस मार्ग पे यहाँ से यहाँ तक इस स्पीड में चलना है। ओके, तो ये किस धारा के अंतर्गत बनाती है, तो धारा 112 के अंतर्गत। यदि आप किसी बारात, सेना या पुलिस के मार्च, मार्च पास्ट सड़क की मरम्मत कार्य के दौरान गुजर रहे तो आपकी गति सीमा 25 किलोमीटर पर घंटा की होनी चाहिए। ओके, ये सही बात है, स्पीड लिमिट है वो 25 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से होना चाहिए। क्या बोला है, आपकी गति सीमा 25 किलोमीटर घंटा से अधिक नहीं होना चाहिए, यानी कि इससे कम ही होना चाहिए, 25 से आपका ज़्यादा नहीं होना। सिचुएशन देख के वहाँ पे आपको कभी 10 भी करना पड़ सकता है, 20 भी करना पड़ सकता है, लेकिन 25 से आप बाहर नहीं जा सकते हैं। कहाँ पे बारात, मतलब कहीं बाराती लग रहा हो या सेना या पुलिस का जो मार्च हो, पास, पोस्ट है, पास नहीं पोस्ट है, मार्च पोस्ट है वहाँ पे, या सड़क पर मरम्मत कार्य के दौरान गुजर रहे हो, यानी कि जहाँ पे सड़क का मरम्मत हो रहा है तो वहाँ पे 25 किलोमीटर के पर आवर के रेंज में से नीचे ही रहना चाहिए। उसके बाद ये जो श्रेणी दिया गया है तो ये तो आप जानते ही है जो कौन सा मार्ग पे, जैसे देखिए रा-, राष्ट्रीय रा-, राजमार्ग पे बस ट्रक को कितना स्पीड में चलना है, ये एक मतलब एवरेज बनाया गया है। अगर मान लीजिए राष्ट्रीय राजमार्ग ही है, वहाँ पे अगर सड़क का मरम्मत चल रहा है तो वहाँ पे आपको क्या यही 65 और 50 और 90 के स्पीड में चलना है क्या? नहीं, उतना स्पीड में आप लोगों को नहीं चलना है, वहाँ पे आपको 25 किलोमीटर पर आवर से कम, ये देख लीजिएगा। लेकिन एक ध्यान रख, ध्यान रखिए, गति सीमा आदर्श परिस्थिति को मानकर निर्धारित की जाती है। यदि परिस्थिति अनुकूल न हो तो आवश्यकता अनुसार गति धी, धीमी कर ले। यानी कि ये नहीं है कि जो मान लीजिए कोई कोई स्पीड पे लिखा रहता है जो स्पीड लिमिट साठ किलोमीटर पर आवर, तो वहाँ पे आप साठ किलोमीटर तक ही मतलब मान लीजिए अस्सी किलोमीटर साठ किलोमीटर से नीचे नहीं जाना है। कोई कोई जो नेशनल हाईवे रहता है वहाँ पे रहता है, तो अगर ऐसा नहीं जो बार बार आप साठ किलोमीटर में, वहाँ का जो सिचुएशन रहता है वो अनु, वो भाप क्या तब ड्राइविंग ड्राइविंग करना रहता है। अगर वहाँ पे ये हो सकता है कभी तीस भी करना पड़ेगा, क्योंकि अगर कोह कोहरा लगाया है, मतलब देखते हैं ना वीडियो में तरह तरह के वीडियो आता है कि जो कोहरा के कारण कितना गाड़ी आपस में आके टकरा जाते हैं, तो वहाँ पे आपको स्पीड लिमिट रखना है। तो यही बात बोली गई है। ओके, उसके बाद देखिए जो अपना अध्याय पाँच है वो तो समाप्त हो गया। अब नेक्स्ट क्या है, अध्याय सिक्स, सड़क को साझा करना, ये हम देखेंगे पहले। लेकिन जो इंजन से संबंधित कुछ वीडियो आएंगे, जो दस बारह वीडियो होंगे बीस बीस मिनट के, वो हम पूरा कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद अध्याय सिक्स देखेंगे, जिसमें अपना क्या रहेगा, जैसे बायां चलना, लेन बदलना, इस सब में क्या मतलब किस कानून के अंतर्गत आता है, क्या जुर्माना है, उसके बाद क्या नियम है। नियम तो देखे ही थे, लेकिन देखिए ये ये सब देखेंगे, मुड़ने का क्या तरीका होना चाहिए, ये सब अध्याय सिक्स में है। ओके, तो ये हम लोग देखेंगे नेक्स्ट। ओवरटेक कर, ओवरटेक करने का क्या नियम है। ओके, उसके बाद ये देखिए गोल चक्कर करने, गोल रा, गोल्ड राउंड जो गोल चक्कर करने का क्या नियम है, बाएं मुड़ने का क्या नियम है, ये सब हम देखेंगे। ओके, तो आज का वीडियो हम लोग हम यहीं पे एंड करते हैं, और नेक्स्ट वीडियो जो आएगा प्रैक्टिस, कुछ वीडियो प्रैक्टिस सेट पे भी आएगी और रेगुलर ये वीडियो आएगा, ये नहीं जो एक दिन बीच होगा, एकदम रेगुलर प्रैक्टिस जो अपना कंसेप्ट है वही चलेगा। टी पी पी थ्योरी प्रैक्टिकल और प्रैक्टिस सेट, यानी कि क्वेश्चन सीरीज देखेंगे लास्ट वाला में, is equal to selection, selection पक्का हो जाएगा। तो इसके लिए क्या करना है, हमारे जो यूट्यूब ब्लॉग का जो यूट्यूब का जो चैनल है शशि ब्लॉग्स, जिसे हम लोग शशि टेक्निकल ब्लॉग भी बोलते हैं, यही जो जिस पे अभी हम लोग क्लास कर रहे हैं, इसको आप लोग क्या करना है, इसको सब्सक्राइब कर लेना है। ओके, और वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।